दोस्तों, अगर आपको भी अपने aadhar card me address को अपडेट करना है तो आप घर बैठे ही अपने aadhar card me address change कर सकते हैं। इसके लिए आपको किसी भी aadhar centre जाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। और जैसे ही आपके aadhar card me address change होता है, आप लोग अपने न्यू aadhar card को डाउनलोड कर सकते हैं और इसके बाद में आप लोग इसे कहीं पर भी यूज कर सकते हैं। तो कैसे आपको घर बैठे अपने aadhar card me address को चेंज करना है, इस video में मैं आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं।
सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के गूगल को ओपन करना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है एस एस यू पी। इतना टाइप करने के बाद में आपको सर्च कर देना है। जैसे ही सर्च करेंगे तो पहले नंबर पर ही आपको वेबसाइट देखने को मिल जाएगी, सेल्फ सर्विस अपडेट पोर्टल। तो आपको इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा, welcome to my Aadhaar, और यहाँ पर आपको लॉगिन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। लॉगिन वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आप लोगों को अपने aadhar card नंबर को एंटर करना है। इस कैप्चा कोड को सेम टू सेम यहाँ पर फिल कर देना है और इसके बाद में लॉगिन विद ओटीपी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। और इसके बाद में आपके aadhar card से जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। उस ओटीपी को यहाँ पर आपको फिल करना है। इसके बाद लॉगिन वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है और इसके बाद आप लोग यहाँ पर सक्सेसफुली लॉगिन हो जाएंगे। नीचे की साइड में आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है address अपडेट, तो आपको इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। और यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे। पहला ऑप्शन है अपडेट आधार online, दूसरा ऑप्शन है head of family based address update. तो अगर आपके पास में कोई भी वैलिड डॉक्यूमेंट नहीं है तो आप यहाँ पर सेकंड नंबर वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हैं और अगर आपके पास में डॉक्यूमेंट अवेलेबल है तो आप यहाँ पर पहले नंबर वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हैं। हम यहाँ पर अपडेट आधार online वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करेंगे, नीचे की साइड में आएंगे। अब आपको यहाँ पर प्रोसीड टू अपडेट आधार वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा, जिसमें कि अभी आप देख सकते हो address को घर बैठे ही आप लोग ऑनलाइन खुद से अपडेट कर सकते हो। पहले यहाँ पर ये भी तीनों ऑप्शन आ रहे थे, आप नाम भी खुद से चेंज कर सकते थे, डेट ऑफ बर्थ भी चेंज कर सकते थे और जेंडर भी चेंज कर सकते थे। लेकिन अब आप लोग यहाँ पर ये तीन चीज़ें चेंज नहीं कर सकते हो, लेकिन address खुद से अपडेट कर सकते हो। यहाँ पर आप लोगों को प्रोसीड टू अपडेट आधार वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है और इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा। आपके aadhar card में जो भी करंट address है वो यहाँ पर सबसे पहले तो इंग्लिश में देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर आप लोगों को हिंदी में भी देखने को मिल जाएगा। तो आपको अच्छी तरह से इस address को देख लेना है। अब आपको कुछ नीचे की साइड में आ जाना है। यहाँ पर अब आप लोगों को अपने उस address को फिल करना है जो भी address आप लोग अपने aadhar card में अपडेट करना चाहते हैं, यानी कि न्यू address को यहाँ पर फिल करना है। सबसे पहले आपको यहाँ पर केयर ऑफ का ऑप्शन मिल जाता है। अब केयर ऑफ में आप लोगों को अपने हस्बैंड या फिर पिताजी का नाम टाइप करना है। यहाँ पर आप लोगों को इंग्लिश में नेम को टाइप करना है और नीचे की साइड में जो ऑप्शन है यहाँ पर हिंदी में ऑटोमेटिक ही आ जाएगा। यहाँ पर सिर्फ आपको एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अभी आप देख सकते हो जो नेम है वह हिंदी में ऑटोमेटिक ही आ चुका है। अगर दोस्तों हिंदी में ये नाम कुछ भी गलत आता है तो आप यहाँ पर खुद से भी टाइप करके सुधार कर सकते हैं।
अब कुछ नीचे की साइड में आ जाना है। यहाँ पर आप लोगों को अपने हाउस, बिल्डिंग या फिर अपार्टमेंट नंबर को फिल करना है और हिंदी में ऑटोमेटिक ही फिल हो जाएगा। यहाँ पर आप लोगों को अपनी स्ट्रीट, रोड या फिर लेन का नाम फिल करना है। और भी कुछ नीचे की साइड में आएंगे। अब आपको यहाँ पर अपने एरिया, लोकेलिटी या फिर सेक्टर का नाम फिल करना है। यहाँ पर आप लोगों को लैंडमार्क का नाम फिल करना है। आपके नज़दीक में कोई भी फेमस जगह है या फिर कोई भी हॉस्पिटल है तो उसका नाम यहाँ पर आप लोग डाल सकते हैं। कुछ नीचे की साइड में आएंगे, आपके एरिया का जो भी पिन कोड है उस पिन कोड को यहाँ पर आप लोगों को एंटर कर देना है। और पिन कोड को एंटर करने के बाद में आपकी स्टेट का जो नेम है वह ऑटोमेटिक ही आ जाएगा, हिंदी में भी ऑटोमेटिक आ जाएगा, आपकी डिस्ट्रिक्ट का नाम भी यहाँ पर आ जाएगा। अब आपको कुछ नीचे की साइड में आ जाना है और यहाँ पर आप लोगों को अपने विलेज, टाउन या फिर सिटी का नाम सिलेक्ट कर लेना है। पूरी लिस्ट आपके सामने यहाँ पर आ जाएगी। अब आप लोगों की जो भी सिटी है या फिर विलेज है वो आप लोगों को इस लिस्ट में से सिलेक्ट कर लेना है। और सिलेक्ट करने के बाद में आपके जो पोस्ट ऑफिस का नाम है वो भी ऑटोमेटिक ही आ जाएगा, ये आपको फिल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसके बाद में यहाँ पर आप लोगों को एक डॉक्यूमेंट को भी अपलोड करना है। आप चाहें तो मैनुअली भी अपलोड कर सकते हैं या फिर आप लोग डिजिटल तरीके से भी अपलोड कर सकते हैं। हम यहाँ पर मैनुअल अपलोड वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद में ऑप्शन देखने को मिल जाता है select valid supporting document type, तो आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब aadhar card में address को चेंज करने के लिए कौन-कौन से दस्तावेज दे सकते हैं वो सारे ही डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। जैसे कि आप लोग यहाँ पर गैस कनेक्शन का बिल दे सकते हैं, साथ ही आप लोग इलेक्ट्रिसिटी बिल भी दे सकते हैं। इसी तरह से डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट भी आप लोग दे सकते हैं, तो आप लोग पासपोर्ट भी दे सकते हैं address change के लिए, किसान फोटो पासबुक भी दे सकते हैं। इसी तरह से यहाँ पर आप लोग मनरेगा जॉब कार्ड भी दे सकते हैं, मैरिज सर्टिफिकेट दे सकते हैं। अगर आपका किसी भी बैंक में अकाउंट है तो आप लोग यहाँ पर अपनी बैंक पासबुक भी दे सकते हैं, लेकिन उस पासबुक पर आपका फोटोग्राफ भी रहना चाहिए। इसी के साथ में और भी काफ़ी सारे यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स आपके सामने मिल जाएंगे, तो यहाँ पर अभी आप लोग देख सकते हो। इनमें से कोई भी आप लोग एक दस्तावेज दे सकते हैं, लेकिन आपको ध्यान रखना है जो भी आप लोग यहाँ पर डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करेंगे तो उस डॉक्यूमेंट पर आप लोगों का न्यू address होना चाहिए, यानी कि जो भी address आप लोगों ने अभी फिल किया है तो सेम यही address उस वाले डॉक्यूमेंट्स में भी होना चाहिए, तभी आप लोगों का जो address है वह अपडेट हो पाएगा। बहुत से लोग मिस्टेक ये कर देते हैं, जो भी वो लोग दस्तावेज यहाँ पर अपलोड करते हैं तो उस दस्तावेज पर कुछ और address होता है और यहाँ पर जो वो address फिल करते हैं वो कुछ और address होता है, इस वजह से मिसमैच हो जाता है और आपका जो फॉर्म है वह रिजेक्ट हो जाता है। तो ये गलती आप लोगों को बिल्कुल भी नहीं करनी है। अब जैसे कि मान लेते हैं हमने यहाँ पर कोई भी एक डॉक्यूमेंट सेलेक्ट कर लिया। डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करने के बाद में ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जो भी दस्तावेज आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे सेम उसी दस्तावेज को आप लोगों को अपलोड करना है। तो जैसा कि अभी आप देख सकते हो हमने अपने डॉक्यूमेंट को अपलोड कर दिया है, सक्सेसफुली अपलोड हो चुका है। ये जो ग्रीन लाइन है वह हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो चुकी है। नीचे की साइड में आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है नेक्स्ट।
आपको इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और अब आपने जो भी न्यू address फिल किया है तो उस address का कंप्लीट प्रीव्यू यहाँ पर आ जाएगा। यहाँ पर अभी आप देख सकते हो जो भी हिंदी में address लिखा हुआ है सेम address ही आपके aadhar card पर प्रिंट होके आने वाला है और यही address आपके aadhar card में अपडेट हो जाएगा। तो एक बार आप लोगों को अच्छे तरह से इसे चेक कर लेना है। जो भी डॉक्यूमेंट आपने अपलोड किया है वो दस्तावेज भी आ जाएगा। अगर अभी address को आप अपडेट करना चाहते हैं तो यहाँ पर एडिट update address का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इस पर क्लिक करके आप लोग कोई भी सुधार कर सकते हैं, बाद में आप लोग कोई भी सुधार नहीं कर सकते हैं। अगर सब कुछ सही है तो आपको यहाँ पर एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आपको क्लोज वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और इसके बाद में यहाँ पर आप लोगों को नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और अब आपके सामने कुछ इस तरह से पेमेंट पेज आ जाएगा। आपको ऑनलाइन ही पचास रुपये की पेमेंट कंप्लीट करना है। यहाँ पर आपको एक बार क्लिक करना है। पेमेंट करने के दो ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, तो इनमें से आपको किसी भी एक ऑप्शन को सिलेक्ट करके मेक पेमेंट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है और आप लोग रिडायरेक्ट हो जाएंगे पेमेंट पेज पर। यहाँ पर आप चाहें तो फ़ोनपे के माध्यम से भी पेमेंट को कंप्लीट कर सकते हैं और मोर ऑप्शंस वाले ऑप्शन पर जब आप क्लिक करेंगे तो पेमेंट करने के और भी आपके सामने ऑप्शंस आ जाएंगे। जैसे कि आप लोग यहाँ पर गूगल पे से पेमेंट कर सकते हैं, फ़ोनपे, पेटीएम से पेमेंट कर सकते हैं। इसी के साथ में इंटरनेट बैंकिंग या फिर डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड के माध्यम से भी पेमेंट कर सकते हैं। तो जैसा कि हम यहाँ पर अपने डेबिट कार्ड के माध्यम से पेमेंट करेंगे, इसलिए हमने कार्ड्स वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लिया। सिलेक्ट करने के बाद में यहाँ पर आप लोगों को अपने डेबिट कार्ड नंबर को एंटर करना है। यहाँ पर आप लोगों को एक्सपायरी डेट को फिल करना है, मंथ और ईयर में। आपके कार्ड के पीछे जो सीवीवी नंबर होता है उसे यहाँ पर फिल करेंगे। कार्ड पर जो भी नाम है वो नेम यहाँ पर आपको फिल करना है और इसके बाद में कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद में आपके बैंक अकाउंट से जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है वो मोबाइल नंबर भी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। और ओटीपी को फिल करने के बाद कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आपकी जो पेमेंट है वह यहाँ पर सक्सेसफुली कंप्लीट हो जाएगी। और पेमेंट कंप्लीट होने के बाद में आप लोगों के सामने एक एक्नॉलेजमेंट स्लिप जनरेट होकर आ जाएगी, जिसे कि आपको डाउनलोड कर लेना है। और इतना प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद में आपको दोबारा से aadhar card के इसी वाले पेज पर आ जाना है और नीचे की साइड में आएंगे, यहाँ पर आप लोगों को एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है चेक एनरोलमेंट update स्टेटस। तो आपको इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में स्टेटस चेक करने के लिए तीन ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। पहला ऑप्शन है एनरोलमेंट आईडी, दूसरा एसआरएन नंबर और तीसरा यूआरएन नंबर। तो आप लोगों को यहाँ पर सेकंड नंबर वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। अब आप लोगों को मैसेज के माध्यम से एक एसआरएन नंबर सेंड कर दिया जाता है और आपकी जो भी एक्नॉलेजमेंट स्लिप है उसमें भी आपका एसआरएन नंबर दिया हुआ रहता है। तो उस एसआरएन नंबर को यहाँ पर आपको फिल करना है। एक कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है, इस कैप्चा को सेम टू सेम यहाँ पर फिल करना है और सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आपके aadhar card अपडेट करने का जो पूरा स्टेटस है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। बात कर लेते हैं aadhar card अपडेट करने में कितना टाइम लगता है। तो, तो मात्र एक सप्ताह के अंदर ही आपका जो aadhar card है वह सक्सेसफुली अपडेट हो जाता है। अगर आप लोग बिल्कुल वैलिड और सही डॉक्यूमेंट्स देते हैं तो कई बार ऐसा होता है तीन से चार दिनों में ही आपका जो aadhar card है वह सक्सेसफुली अपडेट हो जाता है। इसके बाद में आप लोग चाहें तो ऑनलाइन भी डाउनलोड कर सकते हैं। जो भी आप लोगों का फिजिकल aadhar card है वो बाई पोस्ट आपके एड्रेस पर पंद्रह दिनों के अंदर ही सेंड कर दिया जाता है। सो इस तरह से आप लोग घर बैठे ही ऑनलाइन aadhar card में एड्रेस को अपडेट कर सकते हैं।